हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में 34 साइज़ का बैक नेक डिज़ाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो ये मेरा अस्तर वाला कपड़ा है। सबसे पहले अस्तर के कपड़े को हम इस तरीके से फोल्ड करके रखेंगे और नीचे से एक लाइन ड्रॉ करके इसे सीधा कर लेंगे, अगर कपड़ा सीधा नहीं है तो इस तरीके से। इसके बाद आपको टोटल लंबाई लेनी है। तो ब्लाउज़ की लंबाई आप जितनी भी तैयार रख रहे हैं उसमें एक इंच मार्जिन का प्लस करके आपको टोटल लेंथ लेनी है। तो मैं रख रही हूँ यहाँ पर तेरह इंच लेंथ तैयार, तो मैंने चौदह इंच पे एक मार्किंग कर ली है। ऊपर की तरफ एक लाइन ड्रॉ करेंगे और यहाँ पर लेंगे हम शोल्डर का मेज़रमेंट। शोल्डर रखे हैं मैंने पाँच इंच और आर्म होल लिए हैं मैंने यहाँ पर देखिए साढ़े पाँच इंच। थर्टी फोर साइज़ के लिए शोल्डर आपको पाँच इंच रखना है, अगर पीछे गला बड़ा है तो। आर्म होल लेने हैं साढ़े पाँच इंच, चेस्ट का चौथा भाग लेंगे साढ़े आठ इंच और डेढ़ इंच मैं एक्स्ट्रा रख रही हूँ मार्जिन के लिए। यहाँ पर मैंने चेस्ट की लाइन बना ली है और इसके बाद लेना है नीचे कमर का मेज़रमेंट। कमर है अट्ठाईस इंच, उसका चौथा भाग लिया है मैंने सात इंच, डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन और एक इंच एक्स्ट्रा और लिया है कमर की प्लेट्स के लिए। मार्किंग करने के बाद मैं आर्म होल की गोलाई यहाँ पर दे रही हूँ। अब मैं इसे कट कर रही हूँ। तो इस तरीके से हमने बैक पार्ट को कटिंग कर लेना है। अस्तर के ऊपर मैंने इसका कटिंग कर लिया है। अब गले का मेज़रमेंट लेना है। गले की विड्थ रखी है मैंने सवा दो इंच, दो से सवा दो इंच आप ले सकते हैं। यहाँ पर गले की टोटल लंबाई रखी है मैंने साढ़े नौ इंच, साढ़े नौ से दस इंच आप ले सकते हैं। नेक की लेंथ जो है वो आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा करके रख सकते हैं। चौकोर एक बॉक्स जैसा शेप हमने यहाँ पर देना है और अब मैं बना रही हूँ पान गला। तो गले को हमने इस तरीके से शेप देना है यहाँ पर, ये देखिए गले का पैटर्न मैंने बना लिया है और अब हमने नेक को कट भी कर लेना है। नेक की कटिंग मैंने कर ली है और अब हमें इसे मेन फैब्रिक पर रखकर भी कट कर लेना है। मेन फैब्रिक पर भी मैंने इसका कटिंग कर लिया है और अब लिया है मैंने पेपर पेस्टिंग। पेपर पेस्टिंग को हमने ब्लाउज़ की लंबाई जितना ही यहाँ पर लेना है और इसके बाद देखिए यहाँ पर मार्किंग करनी है। तो गले के बीच का जो पैटर्न निकला था इसे रखकर ही मैंने मार्किंग कर दी है और बाहर की तरफ आपको इस तरीके से डिज़ाइन बनानी है। ये देखिए अच्छे से गले का शेप यहाँ पर बना लेंगे और इसे कट कर लेंगे। तो इसे अटैच करना है हमें बॉर्डर वाले पार्ट पर। अगर आप बॉर्डर यूज़ नहीं कर रहे हैं तो आप अलग से कंट्रास्ट फैब्रिक यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, अलग से दूसरे कलर का कपड़ा ले सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर इसकी कटिंग कर ली है।
कटिंग करने के बाद अब मैं कर रही हूँ इसका स्टिचिंग। तो सबसे पहले हमें नीचे की तरफ मेन फैब्रिक को रखना है और इसके ऊपर रखेंगे अस्तर वाले कपड़े को। दोनों तरफ से बराबर करते हुए पिन के साथ इसे अटैच करेंगे इस तरीके से। पूरे गले पर सिलाई लगानी है कॉर्नर की और इसके बाद एक सिलाई लगाएंगे बाहर की तरफ से। कपड़े को हाथ से फिनिशिंग करते जाएं और सिलाई लगाते जाएं यहाँ पर इस तरीके से। ये देखिए मैंने यहाँ पर सिलाई लगाकर इसे पूरा कर लिया है और इसके बाद अब मैं एक्स्ट्रा जो बीच का फैब्रिक है इसे कट करके निकाल रही हूँ। तो बीच में से एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देंगे और यहाँ पर देखिए बाहर की तरफ से भी कपड़े को कट करेंगे। सारे ही फैब्रिक को कट करके हमने अस्तर के बराबर कर लेना है इस तरीके से। सभी कपड़े को मैंने कट कर दिया है और इसके बाद देखिए अब हमें बॉर्डर तैयार करना है। बॉर्डर को मैं कट कर रही हूँ। ये जो नेक मैंने बनाया है इसके बराबर से एक्स्ट्रा बॉर्डर को कट करके निकाल देंगे और ये बॉर्डर को हमने बीच में से जोड़ लगाना है। तो अच्छे से फिनिशिंग के साथ दोनों पार्ट को जोड़ लेंगे। इसके ऊपर भी मैंने एक सिलाई लगा ली है और बॉर्डर मेरा तैयार हो गया है। अब देखिए इसके ऊपर मैं यहाँ पर इसे सेट कर रही हूँ और इसके जो बीच का फैब यहाँ पर पेपर पेस्टिंग निकला था इसे भी हमने बीच में रख लेना है गले की विड्थ नापने के लिए। दोनों तरफ से मैंने पिन लगा ली है और इसके बाद हमने इसके ऊपर सिलाई लगा लेनी है। तो कॉर्नर की एक सिलाई लगाकर नेक को अटैच करेंगे कपड़े के साथ। आप चाहें तो यहाँ पर प्रेस करके इसे चिपका भी सकते हैं। गले पर सिलाई लगाने के बाद अब एक सिलाई मैं बाहर की तरफ से लगा रही हूँ इसके ऊपर। तो देखिए मैंने बाहर से भी सिलाई लगा दी है। पिन को निकाल लेंगे और एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल लेंगे। तो यहाँ पर देखिए जो बीच में फैब्रिक है इसे हम कट करके साइड में अटैच कर सकते हैं। अगर बॉर्डर आपका कम होता है तो पहले आप सिलाई लगा लें, उसके बाद इसमें जोड़ लगा लें। ये देखिए मैंने यहाँ पर अच्छे से इसका कटिंग कर लिया है। अब जहाँ पर बॉर्डर कम है वहाँ पर हमें सिलाई लगाकर इसे कपड़े को यहाँ पर अटैच करना है। तो इस तरीके से रखेंगे और अच्छे से इसे फिनिशिंग के साथ पलट लेंगे और यहाँ पर भी सिलाई लगाकर एक्स्ट्रा बॉर्डर को कट करके निकाल देना है। इसी तरीके से दूसरी तरफ भी हमने कपड़े को अटैच कर लेना है।
दोनों तरफ से मैंने बॉर्डर को अच्छे से जॉइंट लगा दिया है। एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देना है। तो ये गला मेरा रेडी हो गया है ब्लाउज़ पर अटैच करने के लिए। अब देखिए यहाँ पर हमें इसे रखना है बिल्कुल सेंटर से और पिन लगा देनी है। अब मैं यहाँ पर सिलाई लगा रही हूँ, तो एक पैर का मार्जिन लेते हुए फिनिशिंग के साथ जिस नेक के अकॉर्डिंग हमें सिलाई लगानी है। ये देखिए मैंने यहाँ पर सिलाई लगाकर इसे पूरा कर लिया है। इसके बाद एक्स्ट्रा जो भी कपड़ा निकल रहा है इसे कट करके निकाल देना है और गले पर छोटे छोटे कट लगा लेने हैं। तो मैं यहाँ पर पाइपिंग लगाऊंगी, इसलिए बिल्कुल अच्छे से फैब्रिक को मैंने कटिंग कर दिया है। इसके बाद देखिए सेंटर से हमें कट लगाना शुरू करना है और पूरे गले पर कट लगा देने हैं। इससे आपका जो नेक है वो बहुत ही अच्छी तरीके से पलट करके सीधा हो जाएगा। तो अब मैं इसे सीधा कर रही हूँ। ये देखिए गला पट्टी को हमें अंदर की तरफ कर लेना है, ये पलट के सीधी तरफ हो जाएगा। इस तरीके से नेक को अच्छे से बैठाते हुए इसके ऊपर हमें फिनिशिंग की सिलाई लगा देनी है। ये देखिए यहाँ पर अच्छे से फिनिशिंग के साथ पूरे ही गले पर सिलाई लगाकर इसे पूरा कर लेंगे और हाथ से कपड़े को फिनिशिंग कर देंगे यहाँ पर और बाहर की तरफ से भी सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए सिलाई लगाकर मैंने इसे पूरा कर लिया है। जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसे कट कर दिया है। गले पर पाइपिंग लगाने के लिए मैंने कॉन्ट्रास्ट फैब्रिक का यूज़ किया है और इसकी मैंने तिरछी पट्टियाँ कट कर ली थी, क्रॉस पट्टी। पट्टियों को मैंने जोड़ लिया है। इसके बाद देखिए एक तरफ से इसे फोल्ड कर दिया है। अब पट्टी को नीचे की तरफ सीधा करके रखेंगे और ब्लाउज़ के फैब्रिक को हमें ऊपर की तरफ उल्टा करके रखना है। कॉर्नर पर इसे लगाते हुए सिलाई लगाते जाएंगे। पट्टी को हमने गले के साथ अटैच कर लेना है इस तरीके से। ये देखिए मैं पूरे ही गले पर पट्टी को अटैच कर रही हूँ। इसके बाद अब हमें छोटे-छोटे कट यहाँ पर लगा लेने हैं इस तरीके से। तो देखिए मैंने यहाँ पर कट लगा दिए हैं। इसके बाद हमें इसे पलटना है और यहाँ पर पाइपिंग को फोल्ड करते जाना है। ये देखिए यहाँ पर हमें पाइपिंग को इस तरीके से फोल्ड करते जाना है और सिलाई लगाते जाना है।
गले पर पाइपिंग लगाकर मैंने इसे तैयार कर लिया है। अब देखिए मैंने यहाँ पर कुछ चौकोर कपड़े लिए हैं और इन्हें मैंने अलग से कटिंग नहीं किया है। साइड में से जो फैब्रिक निकला था वही मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए हमें इस तरीके से ट्रायंगल शेप में इसे फोल्ड कर लेना है बीच में अटैच करने के लिए। अब देखिए एक के ऊपर एक इसे रख लेंगे इस तरीके से। आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं और ज़्यादा पैटर्न भी आप यहाँ पर ले सकते हैं। तो मैं इसे यहाँ पर लगा रही हूँ। ये देखिए गले के यहाँ पर हमने पाइपिंग की किनारे से सिलाई लगाकर इसे अटैच कर लेना है। और अब मैं यहाँ पर प्लेट्स अटैच कर रही हूँ। तो सेंटर से कपड़े को फोल्ड करना है और चार इंच की लंबाई में प्लेट्स लगा लेनी है दोनों ही तरफ। अब देखिए गले के ऊपर हमने लेस लगानी है। तो गले के शेप के अकॉर्डिंग लेस लेंगे और इस तरीके से लगा लेंगे। आप अपने ब्लाउज़ के कलर कॉम्बिनेशन में लेस ले सकते हैं। लेस के ऊपर डबल सिलाई लगाएंगे। तो एक तरफ मैंने लेस अटैच कर ली है। अब देखिए दूसरी तरफ से भी लेस को लगा लेना है हमें इस तरीके से। दोनों तरफ मैंने यहाँ पर देखिए लेस को अटैच कर दिया है और अब मैं नीचे की तरफ कमर पट्टी लगा रही हूँ। तो नीचे से आधा इंच का मार्जिन लेते हुए हमने पट्टी को अटैच कर लेना है। अब मैंने पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड कर लिया है और इसी के साथ मेरा आज का ये नेक डिज़ाइन बन करके तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स आपको आज का डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।